वेलकम टो इस वीडियो में आपको बतना में बाला हूँ कि कुछ बिजनेस के बारे में की बिजनेस कैसे ग्रोग कर सकते हो यहां फिर कैसे आपका जो छोटा सा बिजनेस है उसे आप थोड़ा बहुत ग्रोग कर पाओगे आपके ब्रेन के उस होने से तो चलिए देख लेता ह है इस वीडियो को तो मैं कहना चाहूँगा कोई भी बिजनेस की तरह ही होता है अगर आप उसे ठीक से करोगे यहां फिर कॉंसेट करके करोगे तो वही आपका मेडिटेशन हो जाता है और जो बिजनेस से वह आगे बारता रहता है तो आपको पहले तो फोकस करना जाएगा और आपको पता चल जाएगा कुछी दिनों में या कुछी वक्त में आपका जो स्पीड है वह काफी बढ़ गया है बिजनेस से एक एक ऐसी चीज जो की आपके पास कुछ भी अगर काम हो वह अगर आप कॉंटिनूसली वान टाइम टू टू टाइम ट्री टाइम पर करते तो आपका स्पीड जैसे जैसे बथी जैसे बब्चा चला जाता है तो वैसे यसे आप शार एक दिन में जो कम पहले वह ऐसा होता था बार ऑर एक बार से ज्रदा नहीं होता यह उसके बात जब आप काफी दिनों तक काफी सालों कर रहा है और उसके बाद जो देखने को मिल रहा है कि आपका जो दो से तीन बार होना चाहिए था maximum speed वो जाके आपका 100 times भी बढ़ सकता है आपका चाहते हो तो और ये काम का काम का जो है उसको multiple करना ही business का काम है क्योंकि उसका profit जो है वो भी multiple होता रहता है और business में जो profit है total profit वो बढ़ता रहता है तो इसी के लिए हम लोग business की business को पसंद करते है और business करना चाहते है तो इस business को अगर आगे बढ़ाना हो तो हमें continuously एक काम को जैसे कि मैंने कहा जो speed बढ़ने के लिए या फिर वहाँ पर हमको total grip ज्यादा अच्छा मिलने के लिए हमें continuously एक चीजों की ऊपर काम करना पड़ता है पहले तो जान लेते हैं कि हम क्या चाहते हैं हम किस के लिए interested है कौन चीज या फिर कौन सा product या फिर कौन सा service के लिए हम बने हुए है यानि हम क्या सोच रहे है हम सारे जिन्दगी क्या करते आए है और वो कौन सा business के लिए साही होगा अगर हम समझते हैं कि हम कोई shop shop कुलेंगे shop open करेंगे और उसके उसे में एक mobile का repair center बनाओंगा और तो वही बनाओ कोई business चोटा या बना नहीं होता चोटे से ही start करना पड़ता है जो दिरे-दिरे करके ज़रूरी होता है उसके साथ कामकाज भी कामकाज नहीं करता होगे आपका skill नहीं रहेगा तो बड़ा business करने का कोई फाइदा नहीं है तो आप अगर छोटे business से ही start करना परसंद करोगे तो आपके लिए सही रहेगा आप धिरे-दिरे करके उपर उटने लगोगे और जो आ बात है आपको समझना पड़ेगा एक बार बार करने से जैसे कि आपका profit multiply होता है तभी आपको एक काम जो बार बार करके continuously कर जाने पर आपका वो काम आसानी से हो जाता है और speed में होने लगता है एक काम अगर आप एक दिन में करने लगए अगर आप वो काम को ठीक से concentrate करके और continuously करो रोज करो यहां फिर routine के हिसाब से करो तो यही सब बिजनेस में होता रहता है और बिजनेस का जो इंफरस्ट्रक्चर है जो बोडब डी एकस्टर से लेकर नॉर्माल से employee साफाइब आ ले तक तो वहाँ पर काफी सारे system में रहता है system एक ही system है system में काफी सारे लोग रहता है employees रहता है तो यह सब मैंज करते है total business को मेनेजर मेनेजर होता है जासकी floor मेनेजर में जो जो लोग काम करते है उसका गापी सारह को देखते है वे इस तरह से बोड़ मैंजर यह सबस्क्राइब देखते हैं ने कशुनितRO इस तरह से काफी सारह से स्टेजेश होता है एक बार में ग्रियेट नहीं हुआ एक आदमी से ही पहले business ideas बनता है उसके बाद बनाना पड़ता है आपका जो business का project plans बनाना पड़ता है ideas से plan plans से आपका business को रूप देना पड़ता है बास तब इतमें अगर आप आपका जो imagination नहीं imagination calculated हो तो आपका business और भी बड़िया होता है क्योंकि आपका imagination ही आपको एक business खड़ा करने में जादा से जादा मदद करता है क्योंकि imagination ना हो तो आप business का कोई structure नहीं बना पाऊगे नहीं सोच पाऊगे अगर आप सोचते हो कि वैसे वैसे करके कुछ business स्टार्ट कर दिये जाए तो भी करो तो स्टार्ट करने पर आपको कहीं सारा जाएगा आप एक solution अगर निकलते हो दस बड़ा दीन है या फिर एक मैने में या फिर उससे भी जादा एक साल में तो आपको बाद में जो solution चुटकी में निकल आएगा और आप सोच सकते हो कि कैसे कैसे आपका स्पीड बढ़ जाना लगता है और जो स्पीड बढ़ जता है आपका production प्रोडूश करता हो सर्विस यां फिर कोई बी बिजनेस कर रहे हो उसका स्पीड बढ़ जना से आपका प्रोडक्शन बर जाता है सर्विस का प्रोडूशन भी हो जैसे भी production हो गुश का या इन को लगड़ा होता है तो यही साहरे बात है भीनेस का आपधानेक हो आज से भाना है और भीजनेस में कोई बीड़ से याज सारी है क्योंकि आपको पैसा ही नहीं आपने आपको भी उडंक्श करना पड़ेगा क्योंकि भूर्स अगर आपको इक समध मेस्टन ही और जो है बीजनेस को प्लान है वह धीरे बास्ता किता में करता है तो यहीं बात है जोuesta में घाज कफी काफी लोग निश्टिक कर जाते हैं यहें पैस itu है सिरे लिए डालने के बाद तो देखा कि समालना बेकार हो गया है और बिजनेस रिलिटेट एक बिजनेस खड़ा करने में उसको सायद और भी वक्त लग जाए तो बड़ा वाला जो बिजनेस से यानि आगे वाला जो बिजनेस है वो नीचे गिरने लागे जल्दी से तो ही सारे बात है जो बिजनेस में होता रहता है मैंने भ आप अगर ठीक तरीके से नहीं समझे इस बात को तो फिर से दवराता हूँ एक बिजनेस करना ख़ड़ा करता हूँ शायद वह बिजनेस मेरा IT फार्म का है इसके बात जो है मैंने और एक बिजनेस को शुरू करना चाहा अगर कुछ फूट्स के लिए जो खोल के कुछ जगह पर दिया हो तो वहां पर मुझे एंप्लोई तो रखना ही पड़ेगा तो रखे दिया पर यह दोनों डिलेटर नहीं है यह एक फूट्स बेचने का काम है ज जो इनका और जो मार्केटिंग डिलेटर आइटी डिपर्मेंट का आइटी फार्म है उसका प्रोटली डिपरेंट हो गया तो इसमें मुझे तो दिक्क्त आएगा तो यही बात अगर मैं पैसे के लिए करता हूं तो मुझे पैसा जरूरी है तो भी में कर पाऊंगा अगर म एसा बिजनेश खरा करने का सोचओ अगर आपका पहले से बिजनेस है तो उनका रिलेटर आपने e-commerce site e-commerce बिजन्स टार्ट किया है तो उसके साथ पैकेजींग लिए सोचओ तो e-commerce के साथ पैकेजिंग बिजिनेस आपका ही काम में आएगा और जादा से जादा बिजलेशन में बिजन्समें बड़ा बड़ा जो मिजनस् confusing कि अपास वह वो उन heckan पई या निंवेस्ट। दूसरे के लिए या दूसरे के अंडर काम करना दुर की बात है वह अपने पैसे को अपने जगर पर इंबस्ट आता है और जो profit आता है वो अपने अपने आप ही अपने लिए दूसरे वाला बिजनस में या फिर वही बिजनस को बढ़ाने के लिए इंवेस्ट बढ़ा है अपने के लिए रखता है जो उनका मर्जी है तो यही सब बात है कई कई लोग में मैंने देखा कि बिजनस करना चाह करेगा तो वह कैसे बढ़ा पाएगा और आगे जाके उनका जो बिजनस से उनका सोच लिमिटेड होने से उनका जो स्टेप से वह काफी हद दक फिजल जाएगा और वह घाटे में पढ़ सकता है बिजनस के लिए अगर वह इंवेस्ट भी ना करे अगर मैनत भी करे तो होता है वहीं इनलाइनच में तो एक ही तरह से आप मैनत को काम में लग गार जो पैसे इंकम करते हूं अगर इंवेस्ट करो तो उसके जगह पर काम को इनमस्ट करो तो रहा है पैसे दो या फिर काम औरो तो जो जो लिमिएट 14 वाले है करते ना ? वह बार्म्मान्य कोट सोज वाले होए कि उसका सोच बढ़ा ले réalité है और कही जगा से करते हैं कही सरेट कूर्स मिलता है बिज्णेस के लिए तो वहां जाके seminar return करते हैं और उसका seminar के बाद जो success rate आता है उनके पास तो बड़ी आ रहता है बहुत कम ही लोग ऐसे नहीं हो पाए कि business में success नहीं मिला उनका क्यूंकि वो गलती से गलती कर लेते हैं कैसे वह investment के लिए सोच रहा है इंवेस किया थोड़ा आपको अगर एक जगह से समस्त होता है कि मेरे पास एक प्रोडक्ट है मैं दूसरे के पास वह भेजता हूँ वह सेल करेगा जो भी बैट डेप दुबागेरा रहता है अगर मैं पार्मिशन देता हूँ एक सेल्स में देप तो गया और जो उसको सेल करना पड़ेगा वह सेल करके मुझे पैसे भेज देगा तो शाद मैं एक प्रोड़क्ट भेजता हूँ एक हाजार रुपए का कॉस्ट में और उसका सेलिंग प्राइस होगा करीब देरहजर तक वह अगर मैं कॉंजाइन में भेजता हूँ उसको मैंने कह दिया है देरहजर में वेचो भाई और मेरे पास जो आएगा वो मुझे हजार से 200 रुपए के प्रोफिट में मिलना चाहिए अगर आप डेप लेते हो बैट डेप के जिम्मेदारी लेते हो तो आपको मुझे सिफ 200 रुपए देना पड़ेगा और या फिर आ आपको 100 रुपए देना पड़ेगा 300 रुपए देना पड़ेगा एक सो नहीं 300 रुपए देना पड़ेगा जिम्मेदारी लेने के वक्त उसका कॉमिशन भी बढ़ जाता है कि वह बैड़ में इंक्लूड होता है अगर वह पैसा भी डूग गया ना वो मुझे मेरे अगर मैं भेचता हूँ मैंने सिर्फ प्रोड़क्त खरिजने के लिए हजार रुपए वेस्ट कर दिया है तो मेरे पास हजार रुपए ही था और अगर 200 रुपए मैं किसी से उधार मांके उसको शिपिंग चार्च के लिए लगा देता हूँ यां पिसार रुपए उसको श दिल करा उसिते ईी दिलकोंगे न तो आपको डील करने की वक्त अगर भेज़ोंगा युद्न तो आपको कैसे मिंगेगा खुश होता है तो आपको ज्यादा से ज्यादा और करेंगे तो और करने पर आपको अगर ज्यादा प्रोडक्शन या फिर ज्यादा प्रोडक्शन करने में कॉस्ट क्या होता है घर ज्यादा है थोड़ा तो थोड़े कॉस्ट में आपका जो प्रॉफिट दिखने को मिल जाए और उसके बाद जो सो रुपए तक की कम हो जाएगी यानि आपका जो हजार रुपए में खरीदा वाले हो जो चीज यहां फी हजार रुपए पर रहा है उसके जगह पर आपको 800 या 900 रुपए पर तो 900 रुपए में आपको मिल जाता है एक्स्ट्रा 100 रुपीस के जिया सब नुक्सान हो गया है घाटा में हो तो फीड हंडेड रुपीज ही अपना सेफ कर लो हंडेड यहां देर्सों देर्सों इंटू 1000 यानि 15 लाक 1.5 लाक्स 1.5 लाक्स का आपका प्रॉफिट हो जाता है यहीं से आपका बिजनेस फीट से शुरू करो जो उधाल लिये हो उसको वाफस करो तो यह सिफ 1.5 लाक्स का प्रॉफिट का सॉलीशन में आपको बता रहो तो यहीं जगा लोग गलती कर देते आप जब इंवेस्ट करना चाहो ना आपको प्लैन होना चाहिए उधर लेने का और कोई अपने तरफ से बैक अप होना चाहिए कि हम कैपिटल को कैसे इंवेस्ट करना ही पड़ेगा और कॉंप्लीट करें इसको मैं पहले ही कुछ खड़ी लेता हूँ उसके बाद मुझे प्लैन नहीं आता इसको पहले से जानना पड़ेगा आप अगर पुड़ी तरह से नहीं जानते हो बिजनेस के प्रोडाक्स को तो आप नहीं बे दूसरे बार भी बेजना चाहिए और आपका responsibility रहता है कि ज्यादा से ज्यादा margin रखके आप बेचो नहीं आपका responsibility रहता है कम से कम margin रखके बेचो या फिर आपका जो एक product बेजने में cost प्रॉफिट आएगा साथ 100 रूपाय से 200 रूपाय तो वह ज्यादा से ज्यादा बेचने में आपको प्रॉड़क में cost के उपर margin रखके मिले साथ 50 रूपीस तो 50 रूपीस सौ में कमाना चाहते हो या फिर 200 रूपीस एक बार में तो आपका एक product बेचने से 200 रूपीस प्रॉफिट तो हो गया है अगर आप सौ प्रॉड़क बेचोगे पचास रूपाय के profit में तो आपका कितना होता है 500 रूपाय का profit आपको मिल जाता है अगर तो आप क्यों 200 के लि दिमांड बढ़ने से आपका product का जो selling price है वो भी घटता जाएगा और अगर बहुत सारे डिमांड बढ़ जाता है और आपका delivery भी नहीं हो सकता है तो आपका ये responsibility खतम हो जाता है और business में जो investor है वो भी शायद इंवेस्ट ना करने लेगे क्योंकि जो customer है वो पहले से ही चल अच्छा क्वालिटी का product देना पड़ेगा आपको यही बात है अगर आप अगर दे सकते हो तो ही आपका business चलेगा तो आपका boundary अगर छोटा है तूसे बढ़ा कीजिए आप घूमने जाए कुछ नया चीज़े से किए YouTube में देखिए तो आपको कहीं साड़ा ideas भी मिल होता है वो भी YouTube में मिल जाएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी तो यहां पर बहुत सारे ऐसे टीप्स आने वाला है जैसे कि इस वीडियो में मैं कहड़ा हूँ तो business में कभी हार मानना मत यही सब में कहता हूँ business सभी जगह पर business है आपके डिलेटिव से भी ब अगर आप लेंदे इनको समचता है हो तो business को जरूर समचता है होगे तो यही बात ह है आप अगर किसी को रेकस्पै ú改म यहां कुछी नहीं होता है तो नेचर है और तो किSO करड़ आएो kleine today और जो पेड़े वह उसे औरत करक Sage आपको oxygen देल ला रहा है यही भी business से नेचर का रूल से जहां पर बिजनेस अरडी होता है तो यह नेचर को समझो तो बिजनेस को समझ जाओगे आज के लिए इतना ही आगर यह वीडियो अच्छा लगए तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले दिनों में क्या जानना है आपको कॉमेंट कीजिए और बहुत सारी वीडियो आएंगे तो उसको देखने के लिए बेल आइकों तो दबा लीजिए तो पहले बाला ही वीडियो का नोटिविक्शन आपके पास चलाएगा तो आज के लिए इतना ही थैंक्यू फॉर वाचिंग इस वीडियो गुद बाई